तो प्रभाद बच्चो आपका स्री राधा वल्लवकागी में स्वागत है आज मैं कक्षा LKG को विशय हिंदी पढ़ाने जा रही हूं आज का विशय है वड माला के अक्षर का और खा का और खा दो वक्षरों को लिखने का हम आज अभ्याज करेंगे का से कमल है ना का से कभूतत भी होता है कि यह इस तरह से ठीक है आप यह लाइन पर पहले यह सीधा डंडा किचेंगे यहां से ऐसे गोला बनाएंगे इसको यहां से ऐसे नीचे कर देंगे बहुत सरन है दुबारा से लिखने का अभ्याज करेंगे ऐसे नीचे दंडा किचा यह हमने ऐसे गोला बनाया फिर इसको यहां से ऐसे लिजा पर ऐसे ठीक है दुबारा से देखिए यह फिरा आदा गोला फिर यह ऐसे ठीक ठीक यह इस तरह से ठीक है कहा से कबूतर खा से क्या होता है बताओ अपने नर्सरी में पढ़ा होगा ना खा से भर्गोश यह इस तरह से पहले हम ऐसे बनाएए फिर इसको ऐसे यहां से गुमाके ऐसे ले जाएंगे उपर लाइन तक यहां से सीधी लाइन करेंगे इस तरह से फिर बीच में एक छोट ऐसा गोला बनाएए को मुझ में आगया आपको दुबारा देखिए यह अमने ऐसे किया पिर हम लाइन पर ले गए हमेए इस तरह से बहुत सरल है दुबारा देखो यह हमने ऐसे यहां से घुमाके पीछे ले गए है सीधी लाइन की बीच में एक छोटा से भूला बनाएं ठीक दुबारा से इस तरह से ऐसे खा से खरगोश ठीक है कहा से क्या होता है बोले कबूतर खा से खरगोश आपको अपनी कौपी में ये दो अक्षर बीच में इसी तरह से पूरे कौपी का पेज फिल करना है इस तरह से आप पूरा पेज फिल करेंगे और इस तरह से ऐसे खा को नीचे लिखेंगे ठीक है ये आपका क्या है ये वर्क है आपका CW और दूसरे पेज पर आप HW लिखेंगे और हेडिंग डालेंगे सेम एज प्लास्मर ओके बिल्कुल सुन्दर सुन्दर करना है कॉपी बिल्कुल साफ नीट और क्लीन रहनी चाहिए ओके बाइबाइब